Dear Students, Firstly आप रोग सबसे लाइन कीचेंगे यह हमने कटिंग करके रखी हुली है कलर और कवीकौल से मिक्स करके ब्लू कलर के कलर में पवीकौल मिक्स करके और हम स्प्रेय करेंगे टूथ बश्की हैज से स्प्रेय करेंगे यह रिखिया में किया, अब हम फिर इसको नीचे की तरफ से किया, और फिर यह दो शेड हमने कर लिया, क्योंकि इसमें टाइम लगता है, इसलिए हमने इसको करके रखा हुआ है, एक ब्लू में वाइज करके किया, और एक lang में वाइज करो करके रहे है, तो मैं इसको पहले करके और से काट कर लिया, और मैं इस भी क्या चित में चेंज स्ट आ हुआ है, आस पास के एम फिर आफ अपर, फिर आप्स जूड, पर रखे और विए पूल के साथ मिक्स करके येलो कलर और सबसे पहले हम येलो कलर को स्प्रे करेंगे उस पूल में फैविकॉल इसलिए मिक्स कर रहे हैं कलर में ये वो जाके तुरंट जाके सूख जाता है और उसके जो दौर्ट सोथे हैं वो अलग से तो अब्रे वह दिखने लगा शीट को दवा दिया और इसमें अमने येलो कलर से इस परिया अब करेंगे और इसके सूखने का फिल बेट करेंगे और एक सर्कल और उससे बहा चोटा काट के रखेंगे जब तक बाता है उसमें हम और इंज कलर रई येलो में बहुत कम राइट मिक्स्ट करेंगे तो हमारा और वजिद और और उसमें पड़ी को रूंद मिक्स किया कि उससे चोटा सरकल लिया है इसमें पर से इसको स्प्रे करेंगे यह आपके समझ में आ रहा हुआ हमने इसको काटके पिर रखा हुआ है शीट को दबाएंगे बाकी एरिया को में एक धक दिया रहा हुआ हमने इसमें और इंज कलर का स्प्रे किया अब इससे एक छोटा सरकल और खाते हैं यह सूपी के लिए हम छोड़ा छोड़ेंगे इसको यह देख आठा है अभी हम एक शेड और डालेंगे सबैगे अब तक हमें नीचे के एरिया है मैं स्प्रे कर लेरें देखे हमें वापस पूरा धक दिया है फिर से इस सबको धग दिया है और हमको इतना नीचे का एरिया चाहिए जहां पर हमको light color blue spray करना है blue और white को mix किया उसमें fevicol को डाला इसे भी चीजों को cover कर दिया जितनी जगे पर हमको spray करना है उतनी जगे दिया हुआ है इधर देखिए ब्लू कलर का इस तरफ गया आप इस तरफ और करेंगे बाती इसके बाउडर और अगरा सब को ढार दिया जहां थोड़ा सा आ सकता वहां में हाथ लगाया हुआ है जिससे की इस्प्रे होगा वह भी मारे हाथ पे आएगा बागी शीट पे नहीं आएगा यह देखिए इस प्रेय आ गया है अभ वैसे ही नीचे की शीट में भी लेंगे जो नीचे वाला एरिया बचा था उसमें भी हमको light blue ही चाहिए तो थोड़ा सा purple color रहा है white, blue और red mix करके सिर्फ जितने एरिया में हमको spray करना है उसको छोड़के बाकी एरिया को हमने cover कर दिया सेवन्थ क्लास में हमने पहले आपको spray painting दिखाई है उसमें stencil को हम रखते थे उसके आसपास के area में color करते थे अभी इससे अपन landscape बना रहे हैं टेक्निक वही है करने का pattern अलग है यह देखिए फिर आ गया इतना अभी हमें कुछ area में और लेना है उतना हमने फिर ढग दिया सूख जाने के बाद जब वह dry हो जाता है तब हम उसको करेंगे आप इसको dry करने के लिए यह rare का भी यूज़ कर सकते हैं यह rare भी यूज़ करेंगे तो इससे भी बहुत जल्दी dry हो जाता है तो हमको बहुत देर वेट नहीं करना पड़ता है पर्पे कलर बनाने के लिए red, white और blue कलर का यूज़ करते हैं जो भी आप second coat करते हैं तो आप उसके sheet को सूपने का वेट करेंगे हमने एक circle देखिए इतना circle हमको चाहिए था उतना हमने छोटा फिर से काटा और area हमारे पास आ गया है और orange कलर दिख रहा है वहाँ पर हम राइट कलर यूज़ करेंगे कलर में ट्रविकॉल मिक्स करना मत भूलिएगा यह देखिए राइट कलर भी होके हमारा अब जो बाकी area बच रहा है उसमें हम प्लेन कलर यूज़ करेंगे ग्लू वाइट परिकोल मिख्टिया अब भी एरिया बचा हुआ है उसमें लाकर डाक शीड बनाता है पर्पल कर और वहां कर रहे हैं इसके अलागा आप ब्लाइंड्सकेप में और भी कोई चीज दूसरी कलर कीम भी ले सकते हैं बट इसमें कलर में फैबिकोल मिक्स करना मत भूलिएगा इससे की जल्दी ड्राई हो जाता है को जितने अरिया में को लेना अतना अरिया देखें फिर हम कवर कर रहे हैं और जहां पर कवर नहीं हो पाएगा तो हैं रखेंगे इससे कि उधर आगे के वाले एरिया में नहीं जाएगे देखिए आप यह करें होंगे हमने हैंड को रखा हुआ इस तरह से कि वह आगे नहीं जाएगा कदर तो कि वहां हमको बहुत थोड़े से महीं नहीं नहीं तरह इसको बनाने के लिए थोड़ा पेशेंस की जरूरत है क्योंकि यह ड्राई होने में थोड़ा सा टाइम देता है अलग यह भी गर्मी का सीजन है और कलर जिल्दी ड्राई हो जाते हैं क्योंकि घर में फैंचल रहे होते हैं क्योंकि देखिए हम उतने से में ही कर रहे हैं अभी हमारे शेड्स दिखने लगे हैं पेंटिंग में अभी जो एरिया बचेगा इसको कंप्री करना है ग्लू और वाइट निक्स किया और इसको जिगजग की तरह हमने फिल किया जैसे जिगजग लाइन डालते हैं उस तरह हमने ब्रेश को यूज किया हुआ है और जो यह बागी एरिया था उसे कंप्रीट किया इसमें भी हम दो शेड्स बनाएंगे पहले एक डाक कलर दिया फिर उसके बाद बाइट मिक्स करके और लाइट किया यह रिखिए इस तरह से में इसको फिल कर दिया है यह राउंड ब्रिश की हैल्ट से किया और हमारी यह पेंटी कम्प्रीट हो गई है इसमें आप बॉर्डर कई टाइप के यूज कर सकते हैं आप लोग प्रैक्टिस करेंगे और स्कूल उपन होने पर हमको शो करेंगे और स्क्क्षी रचे में आप बॉर्डर कम्पटर आपकेक भाप लोग लोगरे आपолिर शोगए टेमाल झाल झाल झाल